सभा उपदेशक अध्याय पांच जब तुम परमेशर के मंदिर में जाते हो, तब अपने आचरन का ध्यान रखो मूर्ख द्वारा चड़ाए गई बली की अपिक्षा, परमेशर के मंदिर में आना और उसका वचन सुनना स्रिष्ट है क्योंकि मूर्ख ये नहीं जानता कि जो कारी वो करता है वो दुश्कर में है अपने मूँ से कोई बात जल्दी मत निकालो और ना उतावली में अपने हृदय की बात परमेशर के समुख प्रकट करो क्योंकि परमिशर तो स्वर्ग में है और तुम प्रिध्य पर अता तुमारे शब्द थोड़े ही हो जैसे कारी की अधिक्ता के कारण व्यक्ति स्वप्न देखता है वैसे ही बहुत बगवाज से मूर्ख की मूर्खता प्रकट होती है जब तुम परमिशर के लिए मननत मांगते हो तब उसको पूरा करने में विलंब मत करना क्योंकि परमिशर मूर्खों से प्रशन नहीं होता जो मननत तुम मांगते हो उसे पूरा करो मननत मांग कर उसे पूरा ना करने से मननत का ना मांगना ही अच्छा है तुम अपने मुझे से शब्द ना निकालो जो तुम्हे पाप में फसाए स्वर्गदूत के समुक यह ना कहो कि मुझसे भूलो गई अनिथा परमेशर तुम्हारी आवाज सुनकर कुरुध होगा और वह परिस्रम से किये गए तुम्हारे काम को नश्ट कर देगा जब व्यक्ति अधिकादिक सुपन देखने लगता है तब उसकी व्यर्थ बाते भी बढ़ जाती है किन्तो तुम परमेशर का भै मानना यदि तुम किसी प्रदेश में गरीबों पर अत्याचार होते देखो यदि तुम वहाँ न्याय और धर्म का गला घोटा जाता हुआ देखो तो आश्यरी मत करना क्योंकि एक अधिकारी की उपर उससे बड़ा अधिकारी होता है और उससे भी उपर उच्चादिकारी होता है किन्तु ऐसा होते हुए भी देश के लिए यह लाबदायब बात है कि देश की सेवा करने वाला एक राजा हो पैसे से प्यार करने वाला पैसे से कभी संतुष्ट नहीं होता और नहीं ऐसा विक्ति जिसे धन से प्रेम है उसके अधिकादिक लाब से संतुष्ट होता है यह भी व्यर्थ है ज़स संपत्ती बढ़ती है तब उसको खाने वाले भी बढ़ते है अता उसके स्वामी को इससे क्या अलाब सिफ यह कि वह उसे केवल आँखों से देखे मजदूर के लिए वर्दान है मीठी नीद चाहे वह आधा पेट खाए चाहे पेट भर किन्तु धनवान का धन बढ़ने से उसके आँखों से नीद उड़ जाती है मैंने सूरी के नीचे धर्ती पर एक दुखर बुराई देखी धन का स्वामी अपने अनिष्टी के लिए धन संग्र करता है यदि उसका धन सटे बाजी में उड़ जाता है और यदि उसके घर में पुत्र जर्म लेता है तो उसके हाथ में कुछ नहीं बसता जैसा वह अपनी मा की कोक से पैदा हुआ था वैसा ही नंगा लोट जाएगा वो अपने हाथ में अपने परिस्रम का फल नहीं ले जा सकेगा यह दुखत बुराई है जैसा वह आया था ठीक वैसा ही यहां से लोट जाएगा उसे अपने परिस्रम से क्या लाब हुआ उसने विर्थी परिस्रम किया उसने अपना संपूर्ण जीवन अंदकार और दुख में चिंता और रोग में असंतोश में वितीत किया देखो जो भली बात मैंने अनुभव की और जो उचित भी है वो यह है मनिश्य परमेश्य द्वारा दिये गए अपने अल्पकाल के जीवन में सूरी के नीचे धर्ती पर आनंद पूर्ण परिस्रम करें खाए और पीए क्योंकि यही उसकी नेती है हर एक मनिश्य जिसे परमेश्य ने धन संपती दी है तथा उसको भोगने का सामर्थ भी दिया है वो अपनी नियती को स्विकार करें और आनंद पूर्ण परिस्रम करें यह परमेश्य का वर्दान है परमेश्य उसे उसके हदय के उल्लास में ही डुबाय रखता है इसलिए वो इस बात को बहुत याद नहीं कर पाएगा कि उसका जीवन थोड़े दिन का ही है अध्याय छे मैंने सूरी के नीचे धर्ती पर एक और बुराई दीखी जिसके भार से मनिश्य दबा रहता है वो बुराई यह है परमेश्य मनिश्य को धन संपती और प्रतिष्टा प्रदान करता है और मनिश्य को अपनी इच्छा के अनसार सब कुछ प्राप्थ हो जाता है उसे किसी वस्तु का आभाव नहीं रहता फरंतु उस मनिश्य को परमेश धन संपती भोगने का सामर्थ नहीं देता बलकि अंजान विक्ती उसकी धन संपती भोगता है अता धन संपती निसार है यह भयानत दुख की बात है यदि किसी मनिश्य के सौ पुत्रुत्पन होते है और वह लंबी उम्र तक जीवित रहता है दीरगायू प्राप्त करता है पर यदि वह जीवन के सुखों को भोग न कर पाए मरने पर अंतिंक क्रिया भी उसे ना प्राप्त हो तो मैं यह कहूंगा ऐसे मनिश्य से अधूरे मा का जन्मा मृत बच्चा स्रेष्ट है मृत बच्चा इस धर्ती पर व्यर्थ ही आता है और अंदकार में लुप्त हो जाता है अंदकार का परदा उसके नाम को ढख लेता है बस सूरी के प्रकाश को नहीं देख सकता और ना उसे जीवन का कुछ अनुभव ही है फिर भी उसे उस दीरगायों वाले मनिश्य से अधिक विस्राम मिला चाहे मनिश्य दो हजार वर्ष जीए किन्तु यदि वज जीवन का आनंद पूरवग भोग नहीं कर सकता तो ऐसी दीरगायों से क्या लाब सब मनिश्य जीवन के अंद में एक ही स्तान को जाते हैं मनिश्य अपने पेट के लिए ही परिस्रम करता है तो भी उसका पेट कभी नहीं भरता अतब उद्धिमान विक्ति किस बात में मूर्ख मनिश्य से स्रेष्ट हुआ गरीब मनिश्य जो यह जानता है कि जीवन में कैसा आच्ष्वन करना चाहिए उससे किस बात में स्रेष्ट सिद हुआ आखों से देख लेना मन की चंचल कामनाओं से उत्तम है अतब बेट के लिए परिस्रम करना भी निस्दार है यह मानो हवा को पकड़ना है जो कुछ भी मनिश्य हो उसे उसका नाम आदी में ही दे दिया गया था मनिश्य के विशे में यह प्रकट कर दिया गया था कि वह केवल मिट्टी है अतब वह अपने से अधिक बलवान व्यक्ति से लड़ नहीं सकता जीवन के विशे में जितना विचार करो उतना ही वह निसार लगता है तो ऐसे जीवन में मनिश्य को क्या लाब मनिश्य अपना छनिक जीवन परचाई के समान व्यतित करता है अतब कौन जानता है कि उसके लिए ऐसे जीवन में उत्तम क्या है मनिश्य को कौन बढा सकता है कि उसकी मृत्यू के पश्चात सूरी के नीचे धर्ती पर क्या होगा